Hello guys, my name is Harshit, continuing with our boot to root topic. तो आज की वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं basic pentesting के बारे में, ठीक है। थोड़ा सा नाम इसका basic pentesting है, लेकिन उतनी ज़्यादा बेसिक नहीं है, मतलब ठीक है, बेसिक के आसपास ही बिगनर लेवल ही है। हाँ, लेकिन आपको काफ़ी कुछ नया सीखने को मिल सकता है। जिनको नहीं पता एसएसएच के बारे में अच्छे से, तो एसएसएच के बारे में काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा, ठीक है। जिनको नहीं पता एसएमबी या सांबा सर्वर क्या होते हैं, एसएमबी क्या होता है, ठीक है, इनके बारे में टूल्स वगैरह नहीं पता, तो उसके बारे में आपको काफ़ी कुछ पता चलेगा। तो ये मतलब अच्छी मशीन थी, इसलिए मैंने इसको इंक्लूड करा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले basic pentesting में, ठीक है। और आज आंसर मैं आप लोगों के साथ ही भरूंगा ताकि आपको पता रहे कि मतलब मैं भी आंसर भरता हूँ यार, ऐसा ना लगे ना हर वीडियो में आंसर भरे हुए होते हैं कि मैं भरता भी हूँ कि नहीं, ठीक है। ये मैंने ही भरे हुए हैं सारे, तो आज की वीडियो में मैं भरूंगा आप लोगों के साथ, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग बात करते हैं, यहाँ पे ये हमारी आईपी आ चुकी है, पहले से मैं बता चुका हूँ आप लोगों को कि आप लोगों को ओपन वीपीएन से कनेक्ट हो जाना है, ठीक है। और लर्न पे जाके यहाँ ऑप्शन आता है ऊपर लर्न ऑल रूम्स पे जाके basic pentesting सर्च कर लेना, आप लोगों को मिल जाएगी, ठीक है। और उसके बाद स्टार्ट मशीन पे कर देना, ठीक है। तो हमारे को आईपी मिल चुकी है, अब हमारे को पेन टेस्ट करना स्टार्ट करना है। तो सबसे पहले मैं अपने सीटीएफ फोल्डर के अंदर आ चुका हूँ, जैसे हम होते हैं यहाँ पे हम लोग बना लेते हैं एम के डी I R और इसका नाम दे देते हैं हम basic pentesting, ठीक है, basic pentesting, ठीक है। सी डी करते हैं इसके अंदर। उसके बाद यहाँ पे हम बना लेते हैं एनमैप की डायरेक्टरी, सी डी एनमैप। ये काफी जरूरी है, पता है, जितना ज्यादा आप डॉक्यूमेंटेशन करोगे चीजों का उतनी ज्यादा आपको आदत पड़ेगी और ये बहुत जरूरी है। जब आप लोग किसी इंटर्नशिप पे लगोगे या जॉब पे लगोगे तो वहां पे आपको बहुत काम आने वाला है, क्योंकि जब आप जॉब करते हो ना तो वो, तो वो आप लोगों से एक चीज की चार चार रिपोर्ट मांगते हैं। ओएससीपी का सर्टिफिकेशन दोगे, वहां पे आपको पूरी रिपोर्ट बना के देनी होती है चौबीस घंटे के अंदर पांचों मशीन की, ठीक है। तो अब ऐसा तो है नहीं पांचों मशीन को आप सब कुछ याद कर लोगे, तो कहीं ना कहीं उसको लिखोगे, अपने नोट्स के अंदर उसे लिख के रखोगे, फिर मेन आप डॉक्यूमेंटेशन बाद में बनाओगे, हर किसी मशीन का रिपोर्ट बनाओगे, ठीक है। तो उसको आपको लिखना पड़ता है, तो उसकी आदत आपको पहले से पड़ जाएगी तो ज्यादा अच्छा है, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग बात करते हैं, सबसे पहले एनमैप का बना लिया, तो एनमैप का करते हैं nmap dash S capital V for service, ठीक है, जो भी सर्विस वर्जन, मतलब जो भी हमें सर्विस मिलेगी उसका वर्जन के लिए। उसके बाद यहाँ पे हम लोग बात करते हैं हमारा कैपिटल टी फाइव स्पीड के लिए पांच थ्रेड्स यूज करनी है, ठीक है। उसके बाद आईपी दे देते हैं, और तो कुछ खास ऐसा है नहीं, ठीक है। ऑपरेटिंग सिस्टम वगैरह मेरे को नहीं जानना, लिनक्स है मुझे इतना पता है, बहुत है मेरे लिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम लोग बात करते हैं, हमारे को रिजल्ट जरूर सेव करने हैं इसके, ठीक है। और आप लोगों को भी याद रखना ओएससीपी वगैरह में बहुत काम आएगा, रिजल्ट सेव करने पड़ेंगे, क्योंकि जब आप रिपोर्ट बनाओगे, ठीक है, चौबीस घंटे मशीन सॉल्व करने के, उसके बाद चौबीस घंटे मिलते हैं आपको रिपोर्ट बनाने के। जब आप रिपोर्ट बनाने बैठोगे तब मशीन्स तो होगी नहीं, तो कैसे बनाओगे? तो उसके लिए इससे सबसे बेस्ट आप पे यही होता है कि आप लोग सब रिजल्ट्स को सेव कर लो, बाद में रिपोर्ट उनको देख के बना लो कि कौन कौन से पोर्ट ओपन मिले थे, कौन कौन सी सर्विस थी, क्या वर्जन था, वो सब देख के, ठीक है। तो यहाँ पे ओ एन लिख दिया हमने, ठीक है। उसके बाद नॉर्मल फॉर्मेट में चाहिए हमें आउटपुट, उसके बाद यहाँ पे हम दे देते हैं N map dot results, best है, ठीक है, जैसे हम देते हैं ताकि हमें याद रहे किसके रिजल्ट्स हैं, ठीक है। एंटर मार दिया। यहाँ पे जब तक ये चल रहा है तब तक ऑटोमेटिव टूल हमारा रहता है डरबस्टर, ठीक है। डरबस्टर को रन कर देते हैं इसी आईपी के ऊपर, इसकी वेबसाइट के लिए। अगर नहीं होगी तो एरर दे देगा, होगी तो रन हो जाएगा, ठीक है। एच टी टी पी, उसके बाद यहाँ पे हम आईपी पेस्ट कर देते हैं, ठीक है। पोर्ट नंबर 80 दे देते हैं। 80 पे नहीं रन होता तो आप 443, 8080, ठीक है, और उसके अलावा 8000, 8009, तो ये कुछ कॉमन है जिन पे वेब सर्वर अलग अलग रन करते हैं, जैसे एनजिनएक्स हो गया या फिर अपाचे, अलग अलग सर्वर्स होते हैं, सारे अलग अलग पोर्ट पे रन करते हैं, इसलिए मैंने बोला कि अलग अलग पोर्ट पे एक बार ट्राई कर लिया करो, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम लोग चलते हैं, जो अपनी डायरेक्टरी बस्टिंग वाली फाइल है उसको सेलेक्ट कर लेते हैं, ठीक है। आप लोगों की यूजर शेयर के अंदर, वर्ड लिस्ट के अंदर या फिर डरबस्टर के फोल्डर के अंदर मिल जाएगी। मेरा डरबस्टर का यहाँ पे ऑप्ट के अंदर, तो यहाँ मीडियम वाली सेलेक्ट करता हूँ। मीडियम वाली काफ़ी अच्छी है, इसके अंदर काफ़ी सारे वर्ड्स आप लोगों को मिल जाते हैं, ठीक है। और स्टार्टिंग में काफ़ी अच्छे अच्छे वर्ड्स होते हैं, तो मतलब काफ़ी देर तक हमें को नहीं करनी पड़ती, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आता है तो सबसे पहले हमारे को डेवलपमेंट एक मिल गया, तो इसकी इसका मतलब वेबसाइट सबसे पहले हमें ये तो पता चल गया कि इसकी वेबसाइट है, ठीक है। तो हम यहाँ पे जाते हैं और यहाँ एंटर मारता हूँ, ठीक है। देखते हैं इसकी वेबसाइट पे क्या है, सोर्स कोड वगैरह पढ़ते हैं। तो वैसे तो कुछ नहीं है, undergoing maintenance, please check back later, इसका मतलब यहाँ पे कुछ खास ऐसा नहीं है यहाँ पे, लेकिन हमें ज़रूर ज़रूर सोर्स कोड पढ़ना चाहिए। जैसे यहाँ पे कुछ लिखा है, check our dev note section if you need to know what to work on, ठीक है। तो ये हमारे को मतलब बेसिकली एक हिंट टाइप की दे रहा है, ठीक है। और डेवलपमेंट वैसे हमें मिल चुकी है डायरेक्टरी, हम उसको यहाँ पे देख लेते हैं। डेवलपमेंट इसके आगे लिख देते हैं, डेवलपमेंट मैंने कॉपी नहीं करा था, लिख देता हूँ डेवलपमेंट, ठीक है। डेवलपमेंट यहाँ पे करते हैं और यहाँ पे हमारे को दो मिली है फाइल्स, ठीक है। इनको पढ़ लेते हैं यहाँ पे क्या लिखा है। तो पहली है dev dot T X T और एक है जे डॉट टी एक्स टी, ठीक है। I have been messing with that strut stuff and it's pretty cool. I think it's might be neat to host that on this server too. Haven't made any real web apps yet, but I have tried that example. You get to show off how it works. और बाकी मतलब फालतू की चीज़ें दी हुई है, कुछ खास नहीं है हमारे को, ठीक है। S M B has been, S M B के बारे में बता रहे हैं कि हमारे को एस एम बी कॉन्फ़िगर कर दिया मैंने, एस एम बी सर्वर रन कर रहा है, तो हमारे को एक हिंट दी गई है कि एस एम बी रन कर रहा है, तो मतलब हमारे को एस एम बी पे भी कुछ एन्यूमरेट करना है, हमारे को एक तरह से ये हिंट भी दी है, ठीक है। उसके बाद जे डॉट टी एक्स टी पे चलते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम देखते हैं कि I have been auditing the content of E T C shadow to make sure we don't have any weak credentials and I was able to crack your hash easily. इसका मतलब यहाँ पे किसके लिए है, जे के लिए है, ठीक है। वो ये कह रहा है कि जिसने लिखा है, के ने, कि के ने पेंटेस्ट करा था, एक टाइप से पेंटेस्ट करा था, ठीक है। ई टी सी शेडो के अंदर जितने भी हैशेस थे उनको क्रैक करने की कोशिश करी और वो कह रहा है कि जे का हैश बहुत ईजिली क्रैक हो रहा है, इसका मतलब हम जे को ब्रूट फोर्स कर सकते हैं, लेकिन हमारे को इसका पूरा यूजर नेम नहीं पता, ठीक है। यहाँ पे सिर्फ एक कोड वर्ड की तरह जे यूज करा गया है, हमारे को पूरा फुल नेम नहीं पता है, तो इसको हमें देखना पड़ेगा अभी, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे को एस एम बी के बारे में बताया गया है, सबसे पहले देखते हैं। तो हमारे पास ये आ चुका है, हमारे एनमैप के रिजल्ट्स आ चुके हैं, ठीक है। तो देख लेते हैं कौन कौन से पोर्ट एस एस एच ओपन है, ये तो बेसिक से आता है, हमें लॉगिन करने के लिए चाहिए होता है। एच टी टी पी हम पहले से ही कर चुके हैं अपना। अब यहाँ पे जो दो पोर्ट आप लोगों को दिख रहे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जहां पे भी आपको मिले, चाहे आपको windows में मिले या फिर चाहे आप लोगों को लिनक्स में मिले तो आपको समझ जाना है कि यहाँ पे एस एम बी अनेबल है। बेसिकली एस एम बी क्या है, देखो एस एम बी में आपको समझाता हूँ, एक फाइल शेयरिंग के लिए एक सर्वर बनाया गया, ठीक है, कि अगर आपको फाइल शेयर करनी है तो एक सर्वर बनाते हैं, नॉर्मल सा नेटवर्क है फाइल शेयरिंग के लिए, लोग फाइल शेयर कर सकते हैं, इस पर रख सकते हैं फाइल, ठीक है, तो ये समझ सकते हो आप इसके लिए, बस इतना ईजी सा कॉन्सेप्ट है, ठीक है। तो यहाँ पे लेकिन एस एम बी जो है वो काफी वनरेबल निकला है, काफी बग्स निकले हैं, अगर इसकी हिस्ट्री पे जाए काफी ज्यादा वनरेबल और बग्स वगैरह निकलते रहते हैं इस पर, ठीक है। तो इसके लिए कुछ टूल्स आते हैं, ठीक है। सबसे पहले अगर आपको एस एम बी सर्वर से कनेक्ट होना है, जैसे ये सर्वर रन कर रहा है एस एम बी का सर्वर, इससे कनेक्ट होना है तो इसके लिए नॉर्मल सा क्लाइंट आता है एस एम बी क्लाइंट नाम से, ठीक है, एस एम बी क्लाइंट अगर आपको इससे कनेक्ट होना है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे कुछ आते हैं एन्यूमरेट करने के लिए और ज्यादा, कि आपको सब कुछ देखना है कि आप इससे क्या क्या इंफॉर्मेशन निकाल सकते हो, तो उनके लिए आते हैं कुछ अलग अलग। जैसे लिनक्स के लिए आता है एन्यूम फॉर लिनक्स, ठीक है, एन्यूम फॉर लिनक्स आप यूज कर सकते हो लिनक्स के लिए, वो काफी अच्छा टूल है। उसके अलावा आता है S M B map, S M B map भी सब कुछ निकाल सकता है, हमारे जितने शेयर्स वगैरह रखे हैं, फाइल्स वगैरह है, सब डाउनलोड करना, ये सब काम कर सकता है एस एम बी मैप, ठीक है। एन्यूम फॉर लिनक्स बहुत पावरफुल है, इसे अभी हम रन करते हैं एन्यूम फॉर लिनक्स को, ठीक है। एन्यूम फॉर लिनक्स बेसिकली सांबा के लिए ही बना है, ठीक है, लिनक्स के लिए ही बना है बेसिकली, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम बात करते हैं तो उसको रन कर देते हैं एन्यूम फॉर लिनक्स। आप लोग डाउनलोड कर लेना जिनके पास नहीं है, वैसे तो kali linux में पहले आता है, लेकिन जो उबंटू यूज कर रहे हैं वो यहाँ जाके सर्च करोगे आप एन्यूम फॉर लिनक्स आराम से मिल जाएगा, बहुत ईजी है, गिट क्लोन मार लेना उसे बस। तो एन्यूम फॉर लिनक्स के लिए हम सबसे पहले एक डायरेक्टरी बना लेते हैं, ठीक है, और यहाँ पे मेक डायरेक्टरी एस एम बी नाम से ही बना सकते हो, वैसे तो आप कोई दिक्कत नहीं क्योंकि एस एम बी पे ही कर रहे हैं हम, सांबा पे कर रहे हैं एस एम बी, आप कुछ भी बोल सकते हो, ठीक है, एस एम बी, ठीक है। और यहाँ पे हम करते हैं एन्यूम फॉर लिनक्स और यहाँ पे I P दे देते हैं, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे अगर आप लोग चाहते हो कि सारा आउटपुट जो है एक फाइल में सेव हो जाए तो आप यहाँ ऐसे दे सकते हो एन्यूम फॉर लिनक्स, ठीक है, डॉट रिजल्ट्स ऐसे दे सकते हो। या फिर अगर आप चाहते हो कि आपको यहाँ स्क्रीन पे भी रिजल्ट दिखे, यानी कि यहाँ पे भी रिजल्ट दिखे और एक फाइल में भी सेव हो जाता रहे, ये, ये काफी लोगों की प्रॉब्लम होती है कि हम चाहते हैं या तो, क्योंकि हमारे पे या तो ऑप्शन होता है कि स्क्रीन पे देखें तो हम आउटपुट सेव नहीं कर पाते ऐसे में, क्योंकि ऐसे में जब हम एरो देते हैं इसका मतलब सारा आउटपुट इस फाइल के अंदर चले जाए, हमारे स्क्रीन पे कुछ ना दिखाई दे, ठीक है। और अगर आप चाहते हो कि दोनों जगह काम हो, यानी कि स्क्रीन पे भी दिखाई दे और एक फाइल के अंदर भी सेव हो जाता है, हमारे फाइल के अंदर भी सेव हो जाए, तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पे कमांड होता है टी टी डबल ई, ठीक है, तो वो भी हम यहाँ पे रन कर सकते हैं। आपको देना पाइप, उसके बाद टी डबल ई, ठीक है, ये काम करना है और उसके बाद बस आपको इतना काम करना है। तो अब आपकी स्क्रीन पे भी सब कुछ आएगा और एक फाइल बन जाएगी enum for Linux dot results और उसके अंदर भी सब कुछ सेव होता रहेगा, तो हमारे को कहीं से कहीं दिक्कत नहीं आने वाली, ठीक है। इसका ये थोड़ा सा टाइम ज्यादा ले सकता है, बीस मिनट तीस मिनट, इसी कोई गारंटी नहीं है, ठीक है। इसने मुझे बता दिया है उबंटू रन हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका कोई हमारे को टाइम नहीं पता क्योंकि ये स्पीड डिपेंड करता है सर्वर कितनी स्पीड से इससे कनेक्ट हो रखा है, तो सर्वर के ऊपर डिपेंड करता है सब, ठीक है। तो इसको यहाँ पे वेट करते हैं जब तक इसके रिजल्ट नहीं आ जाते। तो हमारे जो एन्यूम फॉर लिनक्स के रिजल्ट हैं वो आ चुके हैं, ठीक है। और इसको मैंने स्टॉप कर दिया, मतलब हमारे काम की चीज जब आ गई थी मैंने स्टॉप कर दिया, क्योंकि ये बहुत कुछ ढूंढता है, पासवर्ड तक निकाल देता है मशीन के अंदर, इसलिए मुझे बहुत पसंद है, बहुत लोगों को भी पसंद है, ठीक है। एस एम बी या सांबा पे रन करना बहुत लोगों को पसंद है, बहुत इंफॉर्मेशन निकालता है बहुत अच्छे से, ठीक है। लेकिन टाइम जरूर हाँ ज्यादा लेता है थोड़ा सा, और लेकिन काम की इंफॉर्मेशन निकाल देता है। जैसे कि यहाँ पे इसने हमारे को दो यूजर नेम निकाल दिए हैं, जो कि काफी इंटरनल चीज होती है, ऐसे कोई यूजर नेम नहीं निकाल सकता सामने वाले पीसी के, ठीक है। इसने हमें यूजर नेम निकाल दिए दो, ठीक है। तो एक हमारे पास दो थे, याद करो, एक पे जे लिखा था, एक पे के लिखा था, इनिशियल्स दिए हुए थे हमारे को, यानी कि कोड नेम टाइप से वो चाह रहे थे। लेकिन अब हमारे को मिल चुके हैं, एक का नाम है के, एक का नाम है जैन। और हमारे को पता था जे जो, जिसका जे से नाम था, उसका जो हैश था वो वीक है, यानी कि उसका पासवर्ड काफी वीक है, उसको हम क्रैक कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब हम हाइड्रा करने वाले हैं, ठीक है, सी डी बैक करते हैं यहाँ पे, और हम करते हैं एस एस एच पे कर रहे हैं क्योंकि, तो यहाँ पे मैं एस एस एच की एक डायरेक्टरी बनाता हूँ, M K D I R S S H, ठीक है, और सी डी एस एच। अब यहाँ पे हम करते हैं हाइड्रा, ठीक है, हाइड्रा, उसके बाद यहाँ पे dash small L, small L इसलिए दे रहे हैं क्योंकि हमारे को यूजर नेम पता है जे ए वाई जे, ठीक है। अगर हमारे को नहीं पता तो हम कैपिटल एल देते हैं और एक फाइल का नेम देते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कैपिटल पी आएगा क्योंकि हमारे को पासवर्ड नहीं पता है तो हमारे को एक पूरी फाइल का नेम देना है, ठीक है। Capital P opt rockyou dot T X T, ठीक है, ये हमने दे दिया। उसके बाद हमारे को क्या देना है, यहाँ पे डैश एफ दे देते हैं। एफ का मतलब जैसे ही पासवर्ड मिले ब्रेक हो जाना है, ऐसा नहीं रन करते जा रहा है पासवर्ड फिर बाद में बता रहा है मुझे तो स्टार्टिंग में पासवर्ड मिल गया था, ऐसा नहीं चाहिए, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम लोग बात करते हैं एस एस एच पे करना है, एस एस एच बता देते हैं इसे और I P दे देते हैं हम अपनी, ठीक है। I P देने के बाद और इसके आउटपुट को सेव कर लेते हैं ओ, और फाइल का नाम देते हैं हाइड्रा डॉट रिजल्ट्स, ठीक है, हाइड्रा डॉट रिजल्ट्स, एंटर मारते हैं। अब ये रन होना स्टार्ट हो जाएगा, थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा क्योंकि ब्रूट फोर्सिंग हो रही है। आप डैश we दे सकते हो अगर आप लोगों को पढ़ना भी है कि कौन से कौन से नाम को ब्रूट फोर्स कर रहा है, कहाँ पे पहुंचा है, पूरा रिजल्ट हर एक चीज देखनी है, तो आप इसको डैश we दे सकते हो, जिससे क्या होगा वर्बोस मोड हर कुछ आपको हर, हर चीज आपको दिखाएगा। बेसिकली ये वर्बोस मोड में होता है, ठीक है। तो आप ये भी कर सकते हो अगर आप चाहते हो तो। तो हमारे हाइड्रा के रिजल्ट्स आ चुके हैं और मैं 10 मिनट ब्रूट फोर्स करने के बाद मैंने ध्यान दिया कि मैंने यूजर नेम ही गलत दिया था, तभी मैं सोच रहा कि 10 मिनट तक आए क्यों नहीं, ठीक है। तो उसके बाद मैंने दोबारा से करा, जो असली सही यूजर नेम था वो जैन था, लेकिन मैंने जे ए वाई कर दिया था, पता नहीं क्यों, मुझे याद नहीं, समझ नहीं आ रहा, ठीक है। लेकिन मैंने जैन उसके बाद कर दिया, दोबारा से 10 मिनट वेट करने के बाद मैंने दोबारा से करा तो सही आ गया रिजल्ट। हमारा पासवर्ड था, ये है पासवर्ड आर्मेंडो, ठीक है, आर्मेंडो हमारा पासवर्ड है। तो अब हम एस एस एच में लॉगिन कर सकते हैं, बहुत अच्छी बात है। यूजर नेम हमारे पास है और हमारे पास पासवर्ड है, तो एस एस एच, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हम देते हैं user name Jain at the rate, और यहाँ पे हमारी जो I P है, आर्मेंडो ही कॉपी हो रखा है, ठीक है, हमारी I P क्या है, ये वाली I P है, ठीक है, ये I P है। उसके बाद यहाँ पे एंटर मारते हैं एस एस एच से, इसको यस करते हैं, ठीक है। उसके बाद ये जो पासवर्ड है इसको यहाँ पे पेस्ट करके एंटर मार देते हैं, बस हम लॉगिन कर चुके हैं जैन यूजर में, ठीक है। अब जैन यूजर में लॉगिन कर चुके हैं। सबसे कुछ, सबसे पहली बात मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, कुछ कमांड आपको हमेशा चेक करने, जैसे कि यू I D आपकी क्या है, जैन हो आप यूजर, ठीक है, यूजर नेम जैन है और आपकी यू I D वगैरह चेक करो, ठीक है, और सिस्टम इन्फॉर्मेशन वगैरह चेक करो, ठीक है। ये सब चेक करने वाली चीज़ें होती है, इसको हमेशा चेक करना है आप लोग जब रियल में पेन टेस्टिंग वगैरह कर रहे हो, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट होती है जब आप पेलोड वगैरह की बात करते हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे पेलोड होते हैं जो सिस्टम स्पेसिफिक होते हैं, ठीक है, उनको सिस्टम वही चाहिए जिसपे वो काम कर सकते हैं, बाकी सिस्टम को क्रैश कर सकते हैं, पूरा कुछ खराब हो सकता है उस सिस्टम, वो सिस्टम उड़ सकता है, यूजर्स उड़ सकते हैं, बहुत दिक्कत हो सकती है, ठीक है, तो इसका हमेशा ध्यान रखना है।
अब मैं आप लोगों को ये भी पहले बता चुका हूँ कि अगर हम पे पासवर्ड है तो सबसे पहली चीज जो आप लोगों को चेक करनी है कि हम सूडो की मदद से क्या-क्या रन कर सकते हैं, ठीक है। सूडो डैश एल, क्योंकि हम पे पासवर्ड है तो सूडो हमसे पासवर्ड मांगेगा, हम, हम पे पासवर्ड है इसीलिए मैं सूडो रन कर रहा हूँ। मेरे पे पासवर्ड नहीं होगा तो मुझे पता है सूडो हमेशा पासवर्ड मांगेगा और कोई फायदा नहीं है, ठीक है। तो हम पे पासवर्ड है तो उसी को पेस्ट कर देते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहा है कि भाई सूडो जो है वो रन नहीं कर सकता जैन यूजर, इसको अलाउड ही नहीं है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमारा सिनेरियो बदल गया, एल एस एल ए देखते हैं कुछ यहाँ पे इंटरेस्टिंग सा मिलता है, कुछ खास नहीं है, ठीक है। उसके बाद दो एक डायरेक्टरी बैक जाके देखते हैं कोई और यूजर, क्योंकि हम होम डायरेक्टरी में आ चुके हैं अब, ठीक है। तो अब हम देखते हैं कोई और यूजर यहाँ पे है क्या, ठीक है। तो हमारे पास एक के यूजर भी है, तो सी डी के पे करते हैं, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एल एस एल ए करते हैं कि यहाँ पे कुछ खास मिल जाए, तो काफ़ी सारी फाइल्स हैं, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास है पास डॉट बैक, ठीक है। तो हमारे को इसमें क्या है, रूट यूजर नहीं चाहिए, इस वाली मशीन में रूट यूजर हम लोगों को नहीं चाहिए। हम लोगों को बेसिकली ये वाली जो फाइल है इसके अंदर जो पासवर्ड लिखा है वो हमारा फ्लैग है, ठीक है। तो हमको ये करना है, कैट करके देखते हैं, हम वैसे कर नहीं पाएंगे मुझे पता है, ठीक है, फिर भी कैट करते तो परमिशन डिनाइड आ गया। तो अब हम क्या कर सकते हैं यहाँ से, ठीक है। तो कुछ एन्यूमरेशन करो, जैसे कि हम सबसे पहले चलते हैं अपने मेन डायरेक्टरी, यहाँ पे एल एस करते हैं, यहाँ पे देखते हैं कुछ मिल जाता है, ऑप्ट के अंदर जाके देखते हैं कोई फाइल वगैरह मिलती है क्या। तो यहाँ पे हमारे को अपाचे टॉमकैट डाउनलोड वगैरह करा होगा, टॉमकैट रन कर रहा था इस पे, ठीक है। तो वो डाउनलोड वगैरह करा होगा तो उसकी फाइल्स वगैरह पड़ी है यहाँ पे, और कुछ खास नहीं है, ठीक है। उसके बाद आप लोग चाहो तो वार के अंदर, डब्ल्यू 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 के अंदर, एच टी एम एल के अंदर जाके देख सकते हो, क्योंकि वहां पे आपको वेबसाइट्स की सारी फाइल मिल जाएगी। तो क्या हो सक-, हो सकता है कि कोई वेबसाइट की ऐसी फाइल हो जिसके अंदर पासवर्ड वगैरह आपको मिल जाए, तो ये सब आपको लोगों को चेक करना होता है, ठीक है। बहुत बेसिक सी चीजें हैं। उसके बाद आप चाहो तो अलग अलग डायरेक्टरी में चेक कर सकते हो, ठीक है। रूट में जाने का जरूर ट्राई कर सकते हो अगर आप चाहो तो, क्योंकि कई बार क्या हुआ, मान लो परमिशन डिनाइड करना भूल गया हो तो हम रूट में घुस गए, तो मतलब रूट यूजर की, रूट यूजर की डायरेक्टरी में जा सकते हैं। तो ये बहुत बड़ा बग है अपने आप में, क्योंकि रूट के पास काफ़ी इंपॉर्टेंट फाइल्स हो सकती हैं, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम लोग चलते हैं दोबारा से होम के अंदर, ठीक है, के के पास। यहाँ पे क्या है, एल एस एल ए करते हैं तो हमारे पास एक डायरेक्टरी होती है एस एस एच। ये सिर्फ इसी की नहीं है, मतलब कोई भी यूजर होगा, ठीक है, चाहे आपका यूजर है, उबंटू यूजर है, काली यूजर है, रूट यूजर, सबको एक एस एस एच मिलता है, ठीक है। एस एस एच क्या है बेसिकली कि हम लॉगिन कर सकते हैं एस एस एच की मदद से, जैसे हमारे में कोई लॉगिन कर सकता है, हम किसी में लॉगिन कर सकते हैं एस एस एच की मदद से, ठीक है। अब एस एस एच के साथ सिर्फ यही नहीं है, एस एस एच कुछ ऑप्शंस देता है अपने साथ, जैसे पासवर्ड के साथ मैं लॉगिन कर सकता हूँ, है ना, कि मैं पासवर्ड डालूंगा मैं लॉगिन कर जाऊंगा। लेकिन एस एस एच हमें कुछ ऐसी फाइल्स भी देता है इंपॉर्टेंट कि अगर आप ये पासवर्ड नहीं डालना चाहते, ठीक है, तो आप अपने दोस्तों को ये फाइल दे दो और वो जब ये फाइल दिखाएंगे कि मेरे पे ये वाली फाइल है, ठीक है, और मैं इसमें लॉगिन करना चाहता हूँ, तो वो फाइल देख के आपको लॉगिन करने देगा अंदर, ठीक है। तो वो फाइल जो होती है वो हमारी प्राइवेट की होती है, जिन्हें हमें प्राइवेट रखना होता है, ठीक है, कि वो हम चाहते हैं किसी को ना जाए, प्राइवेट की से कोई भी लॉगिन कर सकता है, तो वो हमारी आइडेंटिटी फाइल बोलते हैं हम उसे, आइडेंटिटी फाइल बोल लो या प्राइवेट की बोल लो। तो बेसिकली वो क्या होता है, मान लो मैं हर्षित हूँ, ठीक है, मैंने अपने दोस्त को दी, ठीक है, अब मेरा दोस्त मेरे कंप्यूटर में उस फाइल की मदद से लॉगिन कर रहा है, ठीक है, तो कंप्यूटर को, कंप्यूटर में लॉगिन जब हुआ तो कौन सी फाइल की मदद से हुआ, जो मैंने फाइल दी थी, मेरी प्राइवेट की थी, मेरी आइडेंटिटी फाइल थी, ये इंपॉर्टेंट रखना, आइडेंटिटी फाइल।
तो उसके अंदर पता क्या लिखा रहेगा कि ये harshitjoshi लॉगिन कर रहा है, क्योंकि वो फ़ाइल मेरी है। जब मैं लॉगिन कर रहा हूँ तो harshitjoshi की फ़ाइल से लॉगिन हो रहा है तो लॉग्स के अंदर जाएगा, harshitjoshi ने लॉगिन करा उसको नहीं पता कौन से कंप्यूटर से आया। उसको आइडेंटिटी फ़ाइल उसने पढ़ी और एसएसएच लॉग में लिख देगा कि harshitjoshi की फ़ाइल से लॉगिन करा, यानी कि harshitjoshi ने लॉगिन करा है। तो ध्यान रखना है कि वो फ़ाइल किसी को ना दे, ठीक है। और एसएसएच की डायरेक्टरी भी आप कोशिश करो कि बंद रख के रखो कि कोई इसके अंदर आपकी परमिशन के अलावा जा ना पाए। जैसे अब यहाँ पे हम सीडी कर गए हैं एल एस एल ए करते हैं। चलो एल एस ही हो गया खाली एल एस एल ए कर लेते हैं, ठीक है? एल एस एल ए करते हैं तो ये है हमारी पब्लिक की, ठीक है? I D R S C dot pub public की होती है हमारी, ठीक है? ये है हमारी प्राइवेट की, ये प्राइवेट की देखो यहाँ पे हमारे को रीड परमिशन दी गई है जो कि बिल्कुल नहीं देनी है, ठीक है? रीड तो कोई कर ही ना पाए। इसके अंदर जो कंटेंट है वो बहुत ज्यादा क्रिटिकल होता है, कोई भी हमारी आइडेंटिटी लेके किसी के भी एस एस एच कर देगा, कुछ भी कराएगा, ठीक है? कुछ भी कराएगा, कोई इलीगल काम कराएगा, ठीक है? और जब वो लॉग्स चेक करेंगे पुलिस वाले तो वहां क्या आएगा कि एस एस एच चेक करेंगे लॉग्स में और वो लिखा आएगा आइडेंटिटी फाइल किसकी थी भाई, इसकी आइडेंटिटी फाइल थी harshitjoshi की, फंसा कौन मैं, तो इसीलिए इसको हमेशा बचा के रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे हम पे क्योंकि इसकी रीड परमिशन हम इसे रीड कर सकते हैं, ठीक है। ऑथराइज्ड की में क्या होता है, अगर मान लो मेरी पब्लिक की मैं इसके अंदर रख दूंगा, ऑथराइज की फाइल के अंदर मैं अपनी पब्लिक की रख दूंगा, मैं अपनी पब्लिक की रख दूंगा, ठीक है, मैं कोई और यूजर हूं मान लो, ठीक है, तो मैं इस कंप्यूटर के अंदर लॉग इन कर सकता हूं विदाउट पासवर्ड, ठीक है। ऑथराइज की में मतलब होता है कि जो लोग आप चाहते हो कि विदाउट पासवर्ड इसके अंदर ऑथराइज है, मतलब विदाउट पासवर्ड लॉगिन कर सकते हैं, तो आप उनको बोलो कि अपनी पब्लिक की मुझे दे दो, मैं अपनी इसके अंदर लिख दूंगा, ऑथराइज की के अंदर ये पब्लिक की आपकी डाल दूंगा, तो वो आपसे कभी पासवर्ड नहीं मांगेगा, आप डायरेक्ट लॉगिन कर सकते हो विदाउट पासवर्ड, ठीक है। तो अब आपको तीन नई चीजें एसएसएच के बारे में पता चली, मैं दोबारा से बता देता हूँ क्या ये हमारी पब्लिक फाइल है, ये हम अगर अपने दोस्त को देंगे और उसको कहेंगे कि ये अपने ऑथराइज्ड की के अंदर लिख दे, अपने ऑथराइज्ड की वाली फाइल के अंदर इसको लिख दे मेरी पब्लिक की को, तो हम उसके कंप्यूटर में विदाउट पासवर्ड लॉगिन कर सकते हैं, क्योंकि हमारी पब्लिक की उसके ऑथराइज की के अंदर लिखी गई है, यानी कि हम लोग ऑथराइज्ड हैं इस कंप्यूटर में लॉगिन करने के, ठीक है। उसके बाद आती है हमारी प्राइवेट की। प्राइवेट की क्या होती है, बेसिकली कोई भी हमारी आइडेंटिटी से लॉगिन कर सकता है सामने वाले में, ठीक है, कोई भी हमारी आइडेंटिटी से सामने वाले में लॉगिन कर सकता है, ठीक है। तो ये प्राइवेट की। और ऑथराइज की मैं आपको बता चुका हूँ कि किसी की भी पब्लिक की लेके अगर हम इसके अंदर लिख देंगे तो वो लोग हमारे कंप्यूटर में लॉगिन कर सकते हैं विदाउट पासवर्ड। ये एसएसएच की मेन तीन चीजें थी, आपको पता होना चाहिए, ठीक है। एसएसएच बहुत इंपॉर्टेंट है, इंडस्ट्रियल लेवल पे बहुत काम आता है, बहुत ज्यादा, ठीक है। तो एसएसएच बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हम यहाँ पे जब हम प्राइवेट की पढ़ सकते हैं तो मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ प्राइवेट की दिखती कैसे। जैसा आप लोग सोच रहे होंगे कि प्लेन टेक्स्ट, बिल्कुल नहीं, अजीब सी होती है, ये आरएसए है, आरएसए के अंदर लिखी हुई है, ठीक है। आप लोगों को यहाँ लास्ट में मेरे ख्याल दिख भी रहा होगा एंड आरएसए प्राइवेट की, ठीक है, ये आप लोगों को दिख रहा है। तो इसको हम कॉपी कर लेते हैं, अपने कंप्यूटर में ले जाते हैं, क्योंकि हम लॉग इन कर सकते हैं भाई इसकी मदद से विदाउट पासवर्ड, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज आती है ट्विस्ट, ठीक है, यहाँ पे एक आता है ट्विस्ट हमारे पास कि बेसिकली एसएसएच वालों ने कहा ऐसे तो भाई कोई भी अगर मान लो जैसे मैंने इसकी फाइल अभी कॉपी कर ली, इसने गलती से रीड परमिशन दे दी, तो ऐसे तो कोई भी कॉपी करके और लॉगिन कर लेगा किसी भी कंप्यूटर में। तो हम क्या करते हैं यहाँ पे एक एक्स्ट्रा प्रोटेक्शन देते हैं कि इस फाइल के साथ आप एक एक्स्ट्रा पासवर्ड भी रख सकते हो, यानी कि ये फ़ाइल प्लस एक पासवर्ड, तब आप इस कंप्यूटर में लॉगिन कर पाओगे इस प्राइवेट की के साथ, ठीक है। प्राइवेट की के साथ एक ऑप्शन होता है, या तो आप विदाउट पासवर्ड भी प्राइवेट की बना सकते हो कि आप चाहते हो ये फ़ाइल जिसके पास भी वो लॉगिन कर जाए, कोई पासवर्ड देने की जरूरत ना हो। एक एक्स्ट्रा ऑप्शन देते हैं एसएसएच वाले कि आप इस फ़ाइल के साथ एक पासवर्ड रख सकते हो, ये फ़ाइल तो दोगे ही, साथ में ये पासवर्ड भी देना पड़ेगा, तब आप लॉगिन कर पाओगे, ठीक है। और वो पासवर्ड इस फाइल के अंदर लिखा होता है, इस फाइल के अंदर वो पासवर्ड भी लिखा है एनक्रिप्टेड फॉर्म में, जिसको अभी हम क्रैक करेंगे, ठीक है। ये भी इंपॉर्टेंट आप लोगों को सीखने को मिलेगा कि एसएसएच कीज को हम कैसे क्रैक कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पे हम चलते हैं नए terminal पे अपने पीसी के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे इसको बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। यहाँ पे आ गए, तो अब हम यहाँ पे एक विम से फाइल बना लेते हैं एसएसएच फोल्डर के अंदर, आप लोगों को दिख रहा होगा क्योंकि हम एसएसएच से रिलेटेड ही वर्क कर रहे हैं, ठीक है। विम पे आते हैं और विम पे आने के बाद यहाँ पे हम बनाते हैं विम, उसके बाद यहाँ पे हम बनाते हैं आईडीआरएस से, ठीक है, आईडीआरएस से। उसके बाद यहाँ पे हमने जैसे इसको बनाया पेस्ट करते हैं यहाँ पे, ठीक है, पेस्ट कर दिया, इसको सेव कर देते हैं। तो अब हमारे पास एक आईडीआरएस से नाम की फाइल बन चुकी है, रेडी है, हमारी प्राइवेट की है। लेकिन जब हम ये फाइल लेंगे तो हमसे एक पासवर्ड मांगेगा, ठीक है। मैं आप लोगों को करके दिखाता हूँ जिन लोगों को लग रहा हो कि हो क्या रहा है। तो जैसे ही मैं आई दूंगा आइडेंटिटी फाइल के लिए आई आईडीआरएस से, पहले इसकी परमिशन चेंज कर देते हैं। आईडीआरएस की जो प्राइवेट की है उसकी एक स्पेसिफिक परमिशन होती है सिक्स हंड्रेड। सिक्स हंड्रेड का मतलब क्या होती है आप लोग बता सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। एल एस, ठीक है, एल एस एल ए। तो यहाँ पे जो रूट होता है सिर्फ उसको परमिशन मिलती है किस चीज की, रीड और राइट की परमिशन। क्यों रीड राइट की मिली इसे परमिशन? 600 का मतलब क्या है, देखो आर का मतलब होता है फोर पॉइंट्स, ये मान के चलो फोर, फोर बिट्स, ठीक है। आर का मतलब हुआ फोर बिट्स, ठीक है। डब्ल्यू का मतलब कितना होता है टू, तो कितना हुआ प्लस करके फोर और टू सिक्स, ठीक है। एग्जीक्यूट का वन होता है तो वन उसका होता है, ठीक है। तो टोटल होती है सेवन पर, सेवन होते हैं बिट्स परमिशन के लिए, ठीक है। यहाँ पे हमने सिक्स दिए, सिक्स का मतलब फोर होते हैं रीड के, टू होते हैं राइट के और वन होता है एग्जीक्यूट का, ठीक है। तो क्लियर हो गया होगा, ये पहले समझा चुका हूँ ये सब मैं, ठीक है। अब यहाँ पे मैं लॉग इन करके दिखाता हूँ एसएसएच से, एसएसएच, ठीक है, के यूजर की फाइल है, याद रखना, के पहले आई दे देते हैं, आई I D R S से, ठीक है। उसके बाद ये कौन से के यूजर की फाइल है, एट द रेट और आईपी क्या है हमारी, कॉपी कर लेते हैं आईपी को, ठीक है। उसके बाद आंसर्स भी भरने हैं अभी लास्ट में, पेस्ट करता हूँ, एंटर मारता हूँ यहाँ पे मैं। अब देखो इसने मेरे से क्या मांगा, कह रहा है कि भाई पास फ्रेज दो मुझे आईडीआरएसए का, जो उसने सेट करा है, जो यूजर है उसने एक आईडी, वो चालाक जना था, उसने कहा कि मैं तो पास फ्रेज भी सेट करूंगा, अगर मेरी कोई फाइल चुरा भी लेगा तो मैं इसके साथ एक पास फ्रेज या पासवर्ड जो भी आप बोलो वो इसके साथ एक सेट करके रखूंगा कि उसको ये भी पता होना चाहिए पास फ्रेज प्लस ये आईडीआरएसए मिलेगी तब वो मेरे पे लॉगिन कर पाएगा, मेरी आइडेंटिटी है। तो उसने पूरा अपनी सिक्योरिटी रखी, लेकिन हम इसे भी क्रैक कर सकते हैं क्योंकि सिक्योरिटी से कुछ सब कुछ नहीं बच सकता, ठीक है। सिक्योरिटी कहीं ना कहीं वीक होती है आप लोगों की, ठीक है। अब यहाँ पे इसको क्रैक करने के लिए हमारे पास यूज आता है जॉन टूल का, ठीक है, तो ये जॉन द रिपर, ठीक है, टूल का नाम है। तो यहाँ पे हम लोग जॉन का एक प्लगइन कह लो या कुछ भी कह लो, ठीक है, एस एस एच टू जॉन, ठीक है, तो यानी कि एस एस एच की जो की है उससे लेके जॉन की एक फाइल बनानी है कि जॉन उसको क्रैक कर पाए। जॉन एक हैश क्रैकर है, जैसे हैश कैट होता है वैसे ही एक हैश क्रैकर है जॉन टूल, ठीक है। तो यहाँ पे एस एस एच की फाइल से हमें एक हैश बनाना पड़ेगा, पहले जो इसके अंदर पासवर्ड छुपा है उसका हैश बनाना पड़ेगा, तभी उसे जॉन टूल क्रैक कर पाएगा। तो यहाँ पे हमारे पास एक टूल आता है S S H to John. जिन लोगों के पास डाउनलोड नहीं है वो गिटहब से जाके डाउनलोड कर सकते हैं, गूगल पे लिखो S S H to John, मिल जाएगा, गिट क्लोन आराम से डन हो जाएगा काम, ठीक है। उसके बाद अब हमें इसे देनी है I D R S से, ठीक है, और उसके बाद हमको इसका जो आउटपुट आएगा उसको रीडायरेक्ट कर देते हैं हम यहाँ पे हैश नाम की फाइल से, ठीक है। तो यहाँ पे हमने कर दिया। अब मैं यहाँ पे करूंगा कैट हैश, ठीक है, तो आप लोगों को दिख जाएगा ये बहुत बड़ा सा एक हैश है जिसे जॉन क्रैक करेगा, ठीक है। ये किसका है, I D R S A का एक क्रैक, वो एक हैश बना है I D R S A का, ठीक है। अब बस जॉन को हमारे को क्या कर देना है, ये फाइल देनी है हैश नाम से, ठीक है, हैश। उसके बाद यहाँ पे बस हम, हमें वर्ड लिस्ट देनी है इसे, वर्ड लिस्ट, ठीक है, रॉक्यू डॉट टी एक्स टी सबसे फेमस, ठीक है, बहुत ईजी, रॉक्यू डॉट टी एक्स टी, ठीक है। और यहाँ पे गैप नहीं देना होता, is equals to. तो अब इसको रन करते हैं, ठीक है, देखते हैं, थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि क्रैक कर रहा है हैश, ठीक है, थोड़ा सा टाइम लगेगा वर्ड लिस्ट में जाने में पूरा। लेकिन वैसे जॉन तेज है, काफ़ी अच्छा टूल है, क्योंकि मैंने जॉन के बारे में ज़्यादा नहीं बताया तो काफ़ी अच्छा है। हैश कैट जैसा है वैसा ही मान सकते हो, जॉन भी काफ़ी अच्छा है। जॉन के साथ एक अच्छी बात ये भी है कि जॉन को हमें बताना नहीं पड़ता हर बार कि ये कौन सा हैश टाइप है, ठीक है, ये अपने आप कई बार, काफ़ी बार ये अपने आप डिटेक्ट कर लेता है। तो जैसे कि अब हमारे को इसने पास फ्रेज या पासवर्ड जो भी है हमारे को, ठीक है, वो मिल चुका है बीस वैक्स, ठीक है, तो हमारे को ये मिल चुका है। अब हम एस एस एच से लॉगिन कर सकते हैं क्योंकि वो हमसे फाइल मांगेगा, आइडेंटिटी फाइल वो हम पे है, ठीक है, आइडेंटिटी फाइल के बाद हम उसे दे देंगे, उसके बाद वो हमसे पास फ्रेज मांगेगा, वो हमने क्रैक कर लिया है। तो अब हम के यूजर में लॉगिन कर सकते हैं और वो जो फाइल थी पासवर्ड वाली उसको हम पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो लॉगिन करते हैं, ठीक है, यहाँ पे हम है ही वैसे भी, तो हमने कहाँ से करना है, एस एस एच, ठीक है, उसके बाद हम फोल्डर के अंदर है dash I I D R S से, ठीक है, के यूज़र का नाम है एट द रेट, और देखते हैं उसकी आईपी क्या थी, आईपी थी हमारे पास, इसको कॉपी कर लेते हैं आईपी को, ठीक है, यहाँ पेस्ट करते हैं। बस अब हमसे वो पासवर्ड मांगेगा, ठीक है, और ये वाला जो पासवर्ड है यहाँ पे लिख देता हूँ मैं, ठीक है, बी ई ई एस वैक्स, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एंटर मारूंगा तो हम के यूजर में लॉगिन कर चुके हैं, ठीक है, और हमारे को के यूजर का पासवर्ड नहीं पता है, मैं पहले बता दूं, ये जो पासवर्ड था ये सिर्फ I D R S C की जो फाइल है प्राइवेट की है उसका पासवर्ड था, उसके साथ का पासफ्रेज था, हमारे को के यूजर का पासवर्ड नहीं पता है अभी तक, ये काफी अच्छी बात है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम आ चुके हैं के यूजर के अंदर, ठीक है। अब हमारा काम क्या है, बस कैट करके इसको पढ़ लेते हैं, फाइल मेन जो हमारा काम था सबसे पहले, और उसके बाद आंसर्स को भर देते हैं जो हमारे आंसर थे। तो हमारे को ये सब मिल चुका है, अब इसको मैं भर देता हूँ यहाँ से, ठीक है। ये कंप्लीट पहला कनेक्ट टू आर नेटवर्क वगैरह कर लिया है, ये भी कंप्लीट हो गया। उसके बाद हिडन डायरेक्टरी कौन सी डेवलपमेंट मिली थी अगर आपको याद हो, डेवलपमेंट इसे भर देते हैं, ये भी करेक्ट, ठीक है। ब्रूट फोर्स हमने कर लिया है, यूज़र नेम का ब्रूट फोर्स हमें करने की जरूरत ही नहीं पड़ी, ठीक है, क्योंकि हमको पहले ही एन्यूम फॉर लिनक्स के पास इतनी पावर थी कि वो यूज़र नेम निकाल के हमें दे देता है, ठीक है। उसके बाद यूज़र नेम कौन सा पूछ रहा है, यूज़र नेम था हमारा जैन था, ठीक है। उसके बाद हमारे को पासवर्ड क्या मिला था, आर मैंडो था ना, आर मैंडो जहाँ तक मुझे याद है, हाँ सही है। कौन सी सर्विस से हम घुस पाए बेसिकली हमसे पूछना चाह रहा है, ऑल कैप्स के अंदर लिखना है, तो हम एस एस एच की मदद से, ठीक है, यूजर नेम पासवर्ड मिल गया था तो एस एस एच की मदद से हम घुस पाए, ठीक है। उसके बाद ये कह रहा है कि प्रिविलेज एस्केलेशन के लिए कोई वेक्टर ढूंढो, वो हमने ढूंढ लिया था कि एस एस एच की फाइल के अंदर, ठीक है, जो I D R S C वाली फाइल थी वो हम रीड कर पा रहे थे, ये सबसे बड़ी दिक्कत ना हम उस पर राइट कर पा रहे थे ना एग्जीक्यूट, ठीक है, ये कोई दिक्कत नहीं थी, लेकिन उसने गलती से रीड की परमिशन हमें दे दी थी, जो कि बहुत बुरा है, ठीक है। उसके लिए यहाँ पे बात करते हैं कि आपको दूसरा यूजर ये कह रहा है मिला होगा, तो दूसरा यूजर का नाम था के, ठीक है, ये भी हमने पहले ही एन्यूम फॉर लिनक्स से ढूंढ लिया था, ठीक है, लेकिन जो यहाँ पे इंटेंडेड वे थी, ठीक है, इन लोगों की, वो ये थी कि हमें ब्रूट फोर्स करना पड़ेगा जैन यूजर के लिए, उसके बाद हम लॉगिन करेंगे तब हमें पता चलेगा कि के नाम का एक यूजर है, लेकिन एन्यूम फॉर लिनक्स ने हमारा काम कर दिया था, ठीक है। उसके बाद लास्ट में हमें कह रहा है कि ये पासवर्ड दो, जो बड़ा सा पासवर्ड ये है, ठीक है, डॉलर के साइन भी है इसमें दो, ठीक है, वो हमें करने हैं यहाँ पे, और यहाँ पे इसको सबमिट करते हैं। तो हमने यहाँ पे कॉन्ग्रेचुलेशन कह रहा है, अपनी पूरी मशीन कंप्लीट कर ली है, ठीक है। तो आई होप सो आपको काफ़ी कुछ क्लियर हुआ होगा इस मशीन में, एस एस एच के बारे में काफ़ी कुछ जानने को मिला होगा, सांबा सर्वर या एस एम बी सर्वर के बारे में पता चला होगा, तो मतलब काफ़ी अच्छी रही है machine. So please like the video, subscribe the channel, thank you and good bye.